आज सभी लोगों ने बहुत उत्सा के साथ गाने वगरा प्रस्तुत किये मुझे बहुत खुशी है जो लोग पहली बार आए हैं उनको याद दिला दूँ यहाँ पिछले चार साल से हिंदी में सत्संग होता है हर संडे शाम को सभी लोग नियमित रूप से आया करें सुख में करें न कोई मतलब जब दुख है तब तो प्रभू का स्मरंड हर कोई करता है सुख है तब सब प्रभू को भूल जाते हैं सुख में सुमिरं सब करें तो दुख काहे को होए जब जीवन में सुख ही सुख चल रहा है तब प्रभू को स्मरेंड करो तो दुख क्यों होगा ये एक बहुत बड़ी बात है जो कबिरदास्ची कह गए है कि मनिश हमेशा सुख में अपने सुरिष्टी करता को सिर जनहार को भूल जाता है और जब जरूरत या मुसीबत आती है तो ये प्रभू मदद करने एकदम से बोलता है बलकि ऐसा कहा जाता है कि जो नास्तिक है जो ईश्वर की सत्ता में या ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता वो भी जब जीवन में मुसीबत आती है जब उसका बेटा या बेटी बहुत भयानक मुसीबत में है तो नास्तिक में कहता है कि ये प्रभू मैं आप पर विश्वास तो नहीं करता लेकिन आप जरा मेरे बच्चे के उपर दया दिखा देना हम में से हर विएक्ति की जिम्मेदारी है कि हम प्रभू को स्मरण करें इस कारण नियमित रूप से सत्संग में आया करें इस सत्संग में हम लोग प्रभू ईश्व के जीवन का और उनकी शिक्षाओं का अतियान करते हैं प्रभु ईशु को उत्तर भारत में खास कर उत्तर प्रदेश, बिहार, उडिसा और हमारा मद्धी प्रदेश वहाँ पर ईशा कहा जाता है जो कि एक ही व्यक्ति का नाम है ईशा, ईशु, जीसस सब अलग अलग भाषाओं में एक ही व्यक्ति के नाम है पिछले कुछ हफ्तों से हम प्रभु ईशु की शिच्छाओं का खास कर एक विशेश शिच्छा का अध्यान कर रहे थे प्रभु ने तीस साल की उमर में जो सेवा कारी शुरू किया तो भीड ऐसे तूटती थी कि प्रभु को और प्रभु के शिच्छ्यों को सांस लेने की फुरसत नहीं मिलती थी एक बार भीड इतनी जादा हो गई उसमें लौट स्पीकर तो था नहीं प्रभु को ये बात समझ में आ गई कि मुझे ऐसे जोर से बोलना होगा कि ये दस हजारों लोग सुन सकें इसलिए प्रभु एक पहाड के उपर चड़ गए पहाड के उपर से प्रभु ने अपना सबसे प्रसिध संदेश दिया या प्रविचन दिया जो पहाड के उपर से दिया था इसलिए परवती उपदेश कहलाता है जिसके बारे में राश्ट्र पिता बापू जिनको इस हफते हमने फिर से याद दिलाया याद किया था बापू कहते थे कि रोज इसमें से एक हिस्सा जरूर पढ़ते थे इसमें से काफी भागों का अध्याइन हमने किया था करते-करते, पिछले हफ़ते हमने यह देखा था, प्रभु ने कहा था कि देखो, प्रार्थ ना करो, दूसरों को दिखाने के लिए नहीं, दान करो, तो दूसरों को दिखाने के लिए नहीं, प्रभु ने ऐसा इसलिए कहा कि प्रभु जिस समाज में थे, उस समाज में लोग बैंड बाजा बजाते हुए भेंट ले जाते थे जिससे सारी दुनिया को पता चले कि भाईया साहब जो है बहुत महादानी है उसी तरह से प्रार्थना करते थे तो सडक के चौरहों पे खड़े होके यूँ खड़े होके प्रभू से प्रार्थना करते थे जिससे कि सारे गा साहब तो प्रार्थना घंटों करते हैं प्रभु ने कहा देखो मेरे बच्चे प्रार्थना नाटक नहीं है प्रभु को दान देना प्रदर्शन नहीं है इसलिए प्रभु को यदि तुम देते हो तो उसको रहस्य में दो दूसरों को बताने के लिए नहीं और प्रार्थना क प्रभु जेलों ने एक बार प्रभु से एक बात पूछी थी कि प्रभु प्रार्थना कैसे करनी चाहिए। और प्रभु ने उसका उत्तर दिया था और लास्ट हफ़ते हमने यह देखा कि प्रार्थना नाटक नहीं है। आज प्रभु ईशु के इस प्रवती उपदेश से हम ये देखना चाहेंगे, अपन सब देखना चाहते हैं कि प्रार्थना कैसे करें, उसके लिए छटे अध्याय के मत्ती रेचित सुस्माचार, छटे अध्याय के नौवे पत से हम पढ़ना चालू करेंगे, महा लिखा है, तुम इस रीटी से प्रार्थना किया करो, हे हमाएरे पिता आप जो स्वर्ध में हैं, आपका नाम पवित्र माना जाए, आपका राज्याए, आपकी इच्छा जैसे स्वर्ध में पूरी होती है, वैसे पृथ्वी पर भी हो, अपन लोग प्रार्थना करते हैं तो अक्सर कैसे प्रार्थना करते हैं प्रभू, बच्चे को परेशानी है उसकी मदद कीजिए, बिटिया को परेशानी है उसकी मदद कीजिए, घर में भाई बेहन हैं, बीबी बच्चे हैं, परेशान हैं उनकी मदद कीजिए, करते हैं या नहीं करते हैं, अक्सर ऐसा ही करत लेकिन प्रभु ने ये बात याद दिलाई कि इस संसार के सिर्जनहार, पालनहार और तारनहार के सामने जब हम आते हैं तब आभार के साथ आना चाहिए। आते ही है प्रभु ऐसा कर दीजे ऐसा कर दीजे जैसे कि प्रभु कोई conductor है जो सर्फ टिकेट माटने के लिए बैठा हुआ है प्रभु के प्रती आभार प्रगट करना चाहिए इस बात को मैं अक्सर सोचा करता हूँ क्योंकि हम लोग एक ऐसी कालोनी में रहते हैं जहां सभी लोग पड़े लिखे और दानी धर्मी लोग हैं इस इलाके के सारे भिकारियों को मालूम है कि इस कालोनी में चले जाओ तो दस घर जाओगे तो कम से कम साथ घरों में कोई न कोई जनता होगी और कुछ ना कुछ मिल जाएगा तो इस कारण हमारी कालोनी में तो सुबह से शाम तक विकारियों का जमघट लगा रहता क्यूँ एक निकलाने की दूसरा दूसरा निकलाने की तीसरा बलकि मैं तो दोपहर को दो से लेकर चार जैंजीर डाल देता हूँ क्योंकि दो से चार डॉक्टर ने कड़ी हिदायद दी है कि मैं किसी भी तरह से अपने विश्राम को ब्रेक ना करूँ ठीक है तो इतने लोग आते हैं और इसका रेंड हमने अपने घर में एक बड़ी सी बोतल चिलर का बड़ी सी बोतल चिलर की रखी हुई है और सब को ये निर्देश दिया गया है बाहर बजार जाएं वापस आएं आपकी जेब में जितना चिलर है सब इस बोतल में डाल दि ठीक है जब कोई भीकारी आता है किसी जमाने में पच्चीस पैसा देते थे पचास देते थे एक रुपया देते थे दो दे देते थे आजकल कीमते बहुत बढ़ गई हैं तो आजकल हम पांच रुपया देने लगे हैं अक्सर हम क्या देखते हैं कोई आता है भूक लगी है पांच का एक सिक्का लेकर उसके हाथ में रख दो पहले तो सिक्के को ऐसे घूर के देखता है कि पांच का सिक्का उसने कभी देखा ही नहीं है उसके बाद मेरे चेहरे पे ऐसे घूरता है अच्छा लाखों के मकन में रह रहे हैं मुझे दे रहे पांच रुपया एक बार एक ने पूछ लिया कि लाखों के मकान में रहते हैं मुझे दे रहे हैं पांच रुपे है मैंने का कि अच्छा ठीक है तुमको पांच रुपे पसंद नहीं आए न मैंने तुरंत वो पैसा उसके हाथ से ले लिया मैंने का कि अच्छा अब एक बात बताओ कल ये जी मैं तुम्हेरे घर आके मैं तुम से कहूं कि मुझे भूक लग रही है मुझे कुछ पैसा दे दू तुम दोगे क्या नहीं क्यों नहीं दोगे तुम तो सुबह से शाम तक पांच के कितने ही सिख्के कलेक करते हो मान के चलो कि वाकई में मुझे भूक लग रही है और मैं आओ तुम्हारे दरवाजे पे तुम दोगे क्या नहीं दोगा क्यों नहीं दोगे पैसा मेरा है तो मैंने कहा कि जैसे पैसा तुम्हारा है वैसे ये पैसा किसका है ये तुम्हारा है क्या तब उसको उसके ज्यान बिच्ञन मनवाया है क्या नाइं सर आपने नौकरी करके तो मैंने कर तुम भी नौकरी कर सकते हो तुमारे हाथ-पैर शबूत हैं तुमारी आखे सही है तुम कहो तो अब लोगी इस compound में मैं तुमको दिनबर की नौकरी देता हूँ और दिनबर काम करोगे तो बड़े आराम से 5-600 रुपेया मैं तुमको दे दूँगा। जाओ तो उसने हाथ बढ़ाया कि वो पाँच दे दीजे मैंने का आज नहीं दूँगा। नहीं दूँगा। और मैंने का आई इंदा आओगे तो साश्टांग प्रणाम करोगे तब मैं तुमको एक रुपे का सिक्का दूँगा। वो डर गया। कि लगी लगाई मतलब भाई साहब से नियमित रूप से पांच रुपे मिल जाते अब साश्टांग प्रणाम करना पड़ेगा और उसके बाद मिलेगा ये एक रुपेया। बुरी इतरह से डर गया। डर के चला गया है लेकिन उसका फर्किये जरूर पढ़ा कि अगली बार से बड़ी इज़त से आता था और पैसा देने से पहले भी प्रणाम करता था, पैसा लेने के बाद भी प्रणाम करता था और कभी उसने मुठी खुल के नहीं देखी कि भाईया साहब ने क्या दिया है क्यों मुझे इतना उसके उपर कोप आया क्रोध आया आज इस सभा में जितनी लोग बैठे हैं इन में से कोई जादूगर है क्या जिसके पास कोई जादूई छड़ी है आपके पास रोज पैसे आ जाते हूँ नहीं कड़ी मेहनत करनी पड़ती है बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ती है आज इस सभा में काफी सारे लोग है जो घर बार छोड़कर हजारों किलोमेटर दूर रहकर सुबह से शाम मेहनत करते हैं पैसा मेहनत से आता है लेकिन इसको जानते हुए भी कई बार बिना मेहनत हमको जो चीज मिलती है उसकी कीमत हम नहीं पैचानते मेरा इशारा प्रभु की तरफ है जिस तरह से वो भिकारी ये सुनके आया था कि भाईया सहब के घर जाओ पैसा जरूर मिलेगा मिला तो उसको मजा नहीं आया उसने क्या सोचा था यहां तो लोटरी निकल आएगी अरे लोटरी कैसे निकल सकती है मेहनत करनी पड़ती है तब भाईया साब के पास पैसे आते हैं लेकिन संसार के सुरिष्टा प्रभु जिन्हों ने हर व्यक्ति और हर चीज की सुष्टा की है कई बार हम उनके पास भी बिलकुल उसी नजरिये के साथ जाते हैं प्रभु मुझे एक अच्छी नौकरी दिला दीजे नौकरी जब मिल जाती है तब हम कहते हैं प्रभु ये नौकरी मेरी जो ट्रेनिंग है और मेरी जो योग्यता है उससे तो अच्छी नौकरी आपने दिला दी लेकिन प्रभु मैं तो सोच रहा था कि आप तो इसे भी बड़ी नौकरी मुझे दिला देंगे अरे लाट साहब लोग सड़क पे नौकरी के लिए नंगे भूके फिर रहे नहीं मिल रही और प्रभु ने आपको आपकी जो योग्यता है आपका जो क्वालिफिकेशन है आपका जो आनफो है आपकी योग्यता से दसकुना जादा अच्छी नौकरी दी और उसके बाद आपका मेरा व्यवहार प्रभू के प्रती वैसा ही है जैसे इस बिकारी का था जिसको फ्री फंड में पैसे मिल गए इसलिए वहां खड़े होकर मुँ बिचका रहा था पांच रुपे, पांच रुपे किसको चाहिए उसको कीमत तब पता चली जब मैंने वो पांच रुपे वापस ले लिए मेरे और आपके जीवन में कई बार एक्जैक्टली हमारा व्यवहार ऐसा ही होता है प्रभू के प्रती जो आभार मेरे आपके जीवन में होना चाहिए वो नहीं होता है लेकिन प्रभू ने प्रार्थना अपने शिश्यों को कैसे प्रार्थना करनी है इस बात को सिखाते समय सबसे पहले ये कहा कि मेरे बच्चों पहले अपनी प्रार्थना में प्रभू को धन्यवाद देना सीखो आप जो स्वर्ड में हैं आपका नाम पवित्र माना जाए इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह är मेरे दिल में प्रभू आपके प्रती भक्ती हो और मैं जब आपके बारे में बोलूं तब जो सुनने वाले हैं वे इस बात को समझ सकें कि प्रभू धनी हैं इसमें से कुछ मतलब मैंने आपको बताया आपका राज्य आए इसका क्या मतलब है आज दुनिया दुनियावी लोग चला रहे हैं और इसके कारण कितनी समस्या होती है इस बात को हम जानते हैं आपका राज्य आए का मतलब है प्रभु इस संसार का राज्य आप अपने हाथ में ले लीजिए तबी इस संसार में शांती और अमन्चैन और न्याय कानून होगा इस प्रार्थना के पीछे एक उद्देश्य है प्रभु इश्यू ने अपने स्वरका रोहन से पहले ये बात बताई थी कि मैं जा रहा हूँ लेकिन उसी तरह से वापस आओंगा प्रभु का वच्चन ये बात याद दिलाता है कि प्रभु के वापस आने के कुछ सालों के बाद प्रभु एक राज्य की सुरुष्टी करेंगे मतलब सारा संसार उनके राज्य के या उनके न्याय कानून के अंदर आ जाएगा प्रभु शासन करेंगे तो जब एक व्यक्ति प्रार्थना करता है प्रभु आपका राज्य आए तो उसका मतलब यह है कि जब तक प्रभू आपका राज ये नहीं आएगा तब तक ना तो अमन चैन होगा ना शांती होगी मैं उस भविशी की तरह देख रहा हूँ है प्रभू जब आप इस संसार में आएंगे आपकी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे ही पृत्वी पर भी हो इसका क्या मतलब है समझे गए प्रभू की इच्छा प्रभू की इच्छा के समान ही चलती है पूरी होती है इसके कहने का मतलब ये है हे प्रभु आपने मुझे आजादी दी है मेरे भाई को आजादी दी है मेरी बहन को आजादी दी है समाज में मनिश्यों को आजादी दी है आपने हमारे सरके उपर कोई मशीन नहीं लगा रखा कि हम इधर मुड़े तो मशीन हमको इधर मुड़ दे और इधर मुड़े तो मशीन हमको इधर मुड़ दे आपने हम कोई यंत्र नहीं बनाया और इसका अरिन प्रभू जिस तरह से आप चाहते हैं उसी तरह से हम व्यभार करें आपकी अच्छा के अनसार व्यावार करें इसके लिए हमारी मदद की जेए यहे है कहने का मतलब देखिए प्रभु ने प्रार्थना का जो नमुना दिया है उसमें पहले प्रभु के प्रतियाबार प्रभु कौन है इस बात को स्वीकार ये सारी बाते हैं उसके बाद क्या है आगे इतनी सारी बातों के बाद पहला अनिरोद आता है हमारे दिन बर की रोटी हमको दीजिए मनिश को रोटी, कपड़ा, मकान तीनों चीजों की जरूरत है लेकिन इसमें सबसे जरूरी कुन सी चीज है भोजन भोजन नहीं हो तो मनिश कितना ज्यादा जीवन में दर्द का अनिभाव करता है भोजन के लिए कई बार लोग चोरी भी करते हैं मेरे कहने का मतलब यह नहीं है कि हर चोर भोजन के लिए चोरी करता है नहीं मेरे कहने का मतलब यह है कि भोजन के लिए चोरी करना उचित है लेकिन हम इस बात को जानते हैं कि कई बार लोग इवन भूख के मारे दुकानों में जाके, मिठाई की दुकानों में जाके जब कोई नहीं देख रहा है एक मिठाई पार कर लेते हैं मैंने बच्पन से इस तरह की बहुत सारी बाते देखी ऐसे बहुत सारे बच्चे मैंने देखे हैं जिनको जब वो मिठाई पार करते हैं तो उनको बुला कर बर पेट खाना खिलाया है मेरी शुरू से आदत रही है इधर आओ, ये जलेवी तुने कहां से पाई सच बोल मैं देख रहा था तो वो कहता है कि भाई साब मुझे पकड़वा मत देना भूख के मारे मर रहा हूँ मैं उम्हां से खीच लाया तो मैं अक्सर उससे कहता हूँ मेरे साथ आओ, दुकानदार से कहता हूँ कि इसको इतनी जिलेविया तौल के दे दो, तौल के दे देता है उसमें से एक वापस, ये उसने पहले से उठा ली थी, ले जा तू खा लेकिन आहिंदा ऐसा मत करना, कम से कम कुछ काम कर ऐसे कई बच्चे हैं, ग्वालियर शहर में जिनको मैंने बुला कर, बाकाइदा, उनके साथ बैट कर, उनको जूता पॉलिश करना सिखाया है क्योंकि ये एक ऐसी नौकरी है, जो बच्चे उतर भारत में बहुत आसानी से कर सकते हैं बाकाइदा बैट के मैंने उनको जूता पॉलिश करना सिखाया उनको पूरा जूता पॉलिश का किट खरीद के दिया और उनको शहर में ऐसे ऐसे जगे फिट किया जहां दुकानदार मेरे फ्रेंड्स है दुकानदारों से कह देता थे ये मेरा बच्चा है कोई इसको परिशान ना करे इसका ख्याल रखना कई बच्चों के साथ मैंने इस तरह से किया है क्यों इन बच्चों की मजबूरी है भोजन नहीं है आज तो सिति कुछ बहतर है मेरा जो बच्चपन था उस समय हर जगे भुकमरी थी हिंदुस्तान में राशन जो सिस्टम है वो तब चालू हुआ था भोजन सबसे ज़्यादा जरूरी चीज है और इसलिए चाहते नआ चाहते हुए जब भोजन देखते हैं तो लोग उसमें से छोड़ी छुपे खीच ले जाते हैं मेरी भी जरूरत है आपकी भी जरूरत है इसलिए जब हम प्रभू से प्रार्थना करते हैं पहले प्रभू के प्रति आभार और जब आभार प्रगट कर दें उसके बाद याचना क्यों ऐसा है इसके पीछे कई कारण है पहले हम यदि प्रार्थना करें और उसके बाद मिलें तो उसके बाद तो फिर हमारा नजरिया यह होगा बस प्रभू आपने सिर्फ इतना ही दिय क्या लेकिन इदी पहले प्रभु को धन्यवाद और स्तुति करें और उसके बाद प्रभु से मांगें तो प्रभु जो देंगे उसको हम दिल से स्वीकार करेंगे इसलिए प्रभु ने एक क्रम रखा है ठीक है अच्छा तो प्रभु के प्रती शुक्र गुजारिया आभारी प्रगट करने के बाद पहले हमें प्रभु से मांगना है भोजन ठीक है और वो भी दिन बर की क्यों इसके पीछे भी एक कारण है मनिश्य कई बार भोजन ना होने के कारण परेशान हो जाता है लेकिन आपने चिडियों को भोजन ना होते हुए कभी देखा है क्या बहुत ही बहुत ही बहुत ही कम देखा है मेरा गाउं तो ऐसी इलाके में है जहां पानी की कमी है खेतों में सिचाई के लिए कई बार बहुत परेशानी हो जाती है और कई बार अकाल पढ़ता है इसके बाव जो चिडियें कहीं न कहीं से चुगने के लिए दाना धूण निकालती है प्रभू के वच्चन में कहा है कि चिडियें ना तो खेती करती हैं ना तो बोती हैं ना फसल काटती हैं इनको भोजन कौन देता है सर्विशक्तिमान प्रभु जिनने इस संसार की स्रिष्टी की है और उसके बाद प्रभु नहीं कहा थे देखो तुमारी कीमत चिडियों से बहुत अधिक है बहुत अधिक है आपके घर के सामने यदि कोई कुटा आके भूखा खड़ा हो और याज़ी आपके पास रोटी हो मुझे यकीन है कि आप एक टुकड़ा रोटी उसको उसके सामने डाल देंगे दोपर को खाने की मेच पे बैठते हैं तो आप खाने का चपाती का बर्तन अपने बेटे के सामने पास करते हैं दोनों को ही आपने चपाती दी दोनों की हैसियत एक ही है क्या जी नहीं मेरा बेटा तो मेरा बेटा है सड़क चलता कुटा सड़क चलता कुटा है उस पर दया आई इसलिए मैंने उसको दिया यह comparison यह तुलना मैं आपको इसलिए बताना चाहता हूं इस संसार के स्रफटा की नजर में चिडियों की तुलना में मेरी आपकी जो खीमत है मेरा आपका मूलिप बहुत अदिक है तो प्रभु स्वैम कहते हैं कि मेरे बच्चों जब मैं चिडियों को बिना खेती किये बिना बोए बिना फसल काटे जब उनको प्रती दिन भोजन देता हूं तो तुम तो मेरे बच्चे हो तुमको कमी कैसे होगी मैं उसका ख्याल रखूंगा इसलिए प्रभु से हम याचना करते हैं आज दिन बर की रोटी हमको दीजे इसके अलावा और कोई बात यहां मांगी है क्या जी नहीं कपड़ा नहीं मकान नहीं क्यों इसलिए कि जीवन की सबसे मूल बात यदि प्रभु दे देते हैं तो प्रभु बाकी भी देंगे इसे हम जानते हैं इसलिए अगला स्टेटमेंट है जिस तरह हमने अपने अपरादियों को छमा किया वैसे ही प्रभु हमारे अपरादियों को छमा कीजिए यह स्टेटमेंट प्रार्थ ना में क्यों आया है इसके पीछे एक कारण है प्रभु ईशू के बच्चों के जीवन में सबसे बड़ी बात क्या है पाप छमा हम कैसे प्रभु ईशू की संतान हुए प्रभु के बच्चे कैसे हुए प्रभु ने हमें पापों से छमा दी और छमा दे के हमको अपनी संतान बनाया तो जब छमा के द्वारा हमारा जीवन आरम हुआ है तो प्रभु हमसे यह उम्मीद करते हैं कि हमारे जीवन के हर चंड, हर पहलो च्छमा च्छमा और च्छमा दिखाई देगी इसलिए लिखा है जैसे हमने अपने अपरादियों को च्छमा किया है प्रभू हमारे अपरादों को भी च्छमा कीजिए हम मैंसे कौन है जिसने प्रभु के विरुद कभी भी कोई अपराद नहीं किया है ऐसा कोई व्यक्ति नहीं ऐसा कोई भी धर्मी व्यक्ति इस दुनिया में नहीं है जो यह कह सके कि मैंने कभी प्रभु के विरुद कोई अपराद नहीं किया है अच्छा ऐसा कौन व्यक्ति है जो प्रभू से ठ्षमा नहीं चाहता है और अर व्यक्ति प्रभू से ठ्षमा चाहता है और यदि कोई कहता है कि मुझे प्रभू से ठ्षमा नहीं चाहिए तो या तो वो पागल है या वो इतना अपरादी हो गया है कि वो प्रभू को मानने ही नहीं चाता या उसके जीवन में कोई तो भी परेशानी है शायद उसने नशा कर रखा है वो ठीक से सोच नहीं पा रहा है लेकिन जो भी व्यक्ति सही रीती से सोचता है भाई हो या बहन हो बड़ा हो या बच्चा हो राजा हो या भीकारी हो हर व्यक्ति को ये बात मालूम है कि मुझे जीवन में प्रभू से च्छमा की जरूरत है लेकिन प्रभू एक बात या आप दिलाते हैं प्रभू से च्छमा मांगने से पहले प्रभू के बच्चों को अपने जीवन में छमा के आदत दिखानी चाहिए क्यों? इसलिए कि हमारे जीवन का आरंब छमा से हुआ है और यदि जीवन का आरंब छमा से हुआ है तो हमारे जीवन के हर छंड में छमा होनी चाहिए इसके बारे में प्रभु ईश्यू ने एक बार एक कहानी सुनाई थी प्रभु ने कहा कि देखो एक बहुती धनी आद्मी था उसका एक गुलाम था एक दिन मालिक ने गुलाम को बुलाए अरे सुनो इधर तो आओ जरा कापते हुए मालिक के सामने खड़ा हो गया उधार है उसका क्या होगा वो काप गया उसकी रूप काप गई वो मालिक के पैरों पर गिर पड़ा उसने का कि हे मेरे मालिक मुझे थोड़ा सा और वक्त दीजे मैं करोडों रुपे का जो उधार मैंने आप से लिया है कौड़ी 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 चुका दूंगा देखिए एक तो वो गुलाम नमबर दो उसकी कोई सोतंत्र उसका कोई income नहीं है करोड़ो रुपे जो उसने उधार लिये और शाहिद वेस्ट कर दिये उसमें कौड़ी कौड़ी चुका है अरे वो कुछ नहीं चुका सकता उसके मालिक को उसके उपर दया आई क्योंकि मालिक को मालूम है कि वो नहीं चुका सकता ये बात मैं याद दिला दू यहां मालिक प्रभु को दिखाते हैं वो गुलाम मैं और आप हैं मालिक ने कह के तू क्या चुकाएगा आज मैं तेरी उधारी माफ कर देता हूँ करोड़ो रुपे का उधार जिसको वो पीड़ी दर पीड़ी नहीं चुका सकता था मालिक ने छंड भर में माफ कर दिया माफी पाया हुआ ये गुलाम आगे को गया तो एक और गुलाम नजराया अरे उसने का कि पपू इधर तो आओ या लल्लू इधर तो आओ तू ने मुझसे दस रुपे उधार लिये थे हाँ मैंने लिया था बड़ी परिवार में बहुत जरूरत पड़ गई थी मैंने उधार लिया था वो दस रुपे वापस करो वो गुलाम इस गुलाम के पैर गर पड़ा मुझे थोड़ा सा और टेम दीजे मैं कोड़ी कोड़ी चुका दूँगा ये गुलाम जिसके दस करोड़ों रुपे माफ हो गए थे माफी पाने के दो या तीन मिनिट के बाद जिसने उससे दस रुपे लिये थे उसका गला पकड़के उसका गला दबाता है ऐसा प्रभु ईश्य ने कहा देखिए दस करोड़ रुपे उधार चुकाने एक गुलाम के लिए आसान है या दस रुपे का उधार चुकाने दस रुपे का दस करोड वो कभी नहीं चुका पाता है, लेकिन दस रुपे जिसने उधार लिये थे, वो शायद चुका देता, अच्छा मान लीजे नहीं चुका पाए, तो भाया तुमको करोड रुपे, दस करोड रुपे का, दस करोड रुपे का, रिलीज मिला है, दस करोड रुपे तु दस रुपे नहीं छोड़ सकते क्या वो उसका गला दबाने लगा तो उसने और बिंती की नहीं नहीं और इस गुलाम ने क्या किया जिसने दस रुपे उधार लिया था उसको जेल में डलवा दिया साथी लोग जो गुलाम थे उनके ये बात बुरी लगी उनने जाके मालिक को बताया मालिक ने बुलाया मालिक ने का अरे दुष्ट दास तेरे दस से बीस करोड रुपे मैंने माफ कर दिये तू जिसने माफी का निभो किया तेरे जिवन में भी ये ही माफी दिखाई देनी चाहिए थी और मैंने तुझे जो माफ किया है उसकी तुलना में दस रुपे क्या है और इसलिए मालिक ने क्या किया इसको पकड़ के जेल में डाल दिया और वो जिसकी दस रुपे की उधरी थी उसको छुडा दिया ये कहानी प्रभू इश्यू ने सुएम सुनाई जो मेरे और आपके जीवन को दरशाती है हम मैंसे कई लोग ऐसे हैं जिनोंने जीवन में शमा क्या चीज है ये कभी नहीं सीखा है अपने भाई, अपनी बहन, मा, बाप, चाचा, चाची, ताउ, रिष्टे में किसी ने कोई जरा सा गलक काम किया जिन्दगी भर उसको याद रखते हैं और बदला देने की कोशिश करते हैं मेरे इलाके में तो पीडी दर पीडी एक दूसरे को शूट करते हैं मैं दो परिवारों को जानता हूँ मेरे बच्पन में एक परिवार वाले ने दूसरे को शूट किया मैं जब दस साल का हुआ तब दूसरे परिवार वाले ने पहले परिवार वाले को शूट किया मैं जब 20 का हुआ तो यहां से उधार, 30 का हुआ तो वहां से यहां कम से कम 6 या 7 आपस में उन्होंने एक दूसरे को गोली मारी क्यों? और सब जेल में हैं एक को पकड़के जेल में डाल दो परिवार का दूसरा सा दसी गोली मार देता है छमा नहीं सीखा है लेकिन प्रभू ईशू इस बात को याद दिलाते हैं प्रभू के बच्चों के जीवन में कुछ बातें विशेश दिखनी चाहिए अपन खुद जानते हैं ना कि बच्चे जब बात करते हैं तो इनकी बात्चित से एकदम से समझ में आ जाता है कि इनके माबाप ने इनको दूसरों से बात करने का तरीका सिखाया है क्या सलीका सिखाया है क्या हम एक सामानी परिवार के अंग नहीं हैं जिनों ने प्रभू ईशू के द्वारा ने जीवन पाया है हम एक आस्मानी परिवार के बच्चे हैं और हमारा व्यवहार आस्मानी परिवार के बच्चों के समान होना चाहिए आस्मानी परिवार के बच्चों के जीवन में जो व्यवहार दिखना चाहिए उसमें से पहला और सबसे महतोपूर्ने व्यवहार है छमा छमा के साथ हमको जीवन बिताना चाहिए जब हम च्छमा करते हैं तब ही हम प्रभू से बिंती कर सकते हैं प्रभू मैंने च्छमा प्रदान की मैंने सब को माफ किया प्रभू मेरी गलतियां भी माफ कर दीजे आगे लिखा है प्रभू हमको परीच्छा में मत लाईए देखिए हर व्यक्ति के सामने परीच्छा आती है गलत काम करने के लिए जो फैक्टरी में है उसके सामने भी आती है परीच्छा जो बिजनस में है जो एजुकेशन में है हर एक के सामने परिशा आती है गलब काम करने के लिए इसलिए प्रभू से बिंती है प्रभू ऐसे काम ऐसे बातों में फस्थ न जाए उसके लिए मदद कीजे प्रभू हमको बुराई से बचाईए प्रभू के बच्चों के जीवन में हमेशा ये इच्चा होनी चाहिए प्रभू जब तक हम इस संसार में है तब तक तमाम तरह की बुराईया हमारे चारों तरफ आने की संभावना है इन चीजों से हमको बचाईए और आगे क्या लिखा है फिर से राज्य पराक्रम महिमा आपके है क्या मतलब प्रभू ने सृष्टी की है सृष्टी की है पालन करते हैं पालन हा उद्धार देते हैं तारन हा प्रार्थना के आंत में भी इन बातों को स्मरन रखना हम में से हर व्यक्ति के लिए जिरूरी है आज संधिया को जो बाते मैंने आपके सामने रखी उनका साराश एक बार फिर से मैं आपको बता दूँ हम में से हर व्यक्ति हर दिन किसी ने किसी जिरूरीत के लिए इश्वर से प्रार्थना करता है कोई एजुकेशन के लिए पढ़ाई लिखाई के लिए प्रार्थना करता है कोई अपने बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए प्रार्थना करता है कोई नौकरी के लिए प्रार्थना करता है कोई अपने बच्चों की नौकरी के लिए कोई अपनी शादी के लिए कोई अपने बच्चों की शादी के लिए शादी शिदा लोग जो हैं ये उम्मीद करते हैं कि वो फल्बंध होंगे वे प्रार्थना करते हैं प्रभू मुझे संतान दीजे संतान पुष्ट कीजे जो बीमार हैं वे लोग प्रार्थना करते हैं प्रभू मुझे चंगाई दीजे जिससे कि मैं काम धाम कर सकूं और प् नहीं है हमें से हर व्यक्ति के जीवन में जरूरते हैं हमें से हर व्यक्ति प्रपोसे प्रार्थना करता है लेकिन हमारी प्रार्थना उस भिकारी के समान स्वार्थी प्रार्थना नहीं होनी चाहिए जिसने सुना कि इस घर में जो भाईया साब रहते हैं हर भिकारी को कुछ कुछ देते हैं तो वो भीक मांगने के लिए भीकारी के रूप में आया लेकिन उसके मन में भीक की भावना ने लूट की भावना थी और इसलिए जब उसके हतेली पर मैंने पैसे रखा तो उसको पसंद नहीं आये वो चाता तो उससे भी बड़ी राशी मेरी और आप की या मेरे आपका नजरिया कहीं ऐसा तो नहीं है प्रभू से प्रार्थना की बच्चों को एज्जुकेशन दिया हमको मज़ा नहीं आया बेटे को बहुत अच्छा ओधा दिया हमको मज़ा नहीं है प्रभू आपने बेटे को उसकी जो क्वालिफिकेशन नहीं उससे उंची पोजिशन दी लेकिन प्रभू मैं तो चाता था कि शहर के जो लाट साव है उनका लड़का यहां काम कर रहा है वो मेरे बेटे को मिल जाए अरे लाट साव का बेटा जो नौकरी कर रहा है वो मिलना है तो पहले तुम लाट साव बनो वो मेहनत से लाट साव बना है यह चीज़े हम भूल जाते हैं प्रभू के पास जब जाएं तब हम बहुत ही आभार के साथ जाएं इस बात को याद रखें कि हमारी जो योग्यता है उससे अधिक प्रभू हमको देते हैं एक बात बताईए मेरे पैसे के उपर क्लेम दावा किसका है मेरा है मैंने महनत से पैसा कमाया है उसके उपर दावा मेरा है मेरे बाद मेरी वाइफ का क्लेम बनता है हम दोनों के बाद मेरे बेटे का क्लेम बनता है उस भिकारी का कोई क्लेम बनता है क्या कि भाईया साब कमा रहे हैं उसमें से 20 प्रतिशत मेरा है कोई क्लेम है क्या नहीं है बिना कोई क्लेम में कोई दावा नहीं है इसके बावजुद उसको दिया संतृत्ति नहीं हुई मेरे आपके जीवन में जब हम प्रभु से प्रार्थना करते हैं याद रखें प्रभु के उपर हमारा कोई दावा नहीं चल सकता प्रभु ने हमको हाथ पैर दिये हैं, आखें दिये हैं मेहनक करना, नौकरी करना, बच्चे पालना हमारी जुम्मेदारी है लेकिन जब हम प्रभु से बिन्पी करते हैं, इस कारण क्लेम के कारण नहीं लेकिन ये याद रखे प्रार्थना करें कि प्रभु हमारे पिता हैं सर्विजानी है, सर्विशक्तिमान है, प्रेमी पिता है इसलिए हमारी जरूरतों को पूर्ण करने के लिए सदे तत्पर है इस बात को याद रखे, पूर्ण आभार के साथ हम प्रार्थना करना सीख है खतम करने से पहले, एक दो बातें और याद दिलाना चाहता हूँ इसके पहले ये बात मैं याद दिला चुका हूँ कि हम मैंसे हर व्यक्ति के जीवन में, कम से कम सुबह और शाम को नेमित रूप से प्रार्थना की आदत होनी चाहिए ऐसा नहीं कि बस जब परेशानी आई तब प्रभू के पास प्रार्थना के लिए गए दूसरी बात हम मैंसे हर व्यक्ति को प्रभू के साथ एक अभिन संबंद पाना जरूरी है इस सत्संद में ऐसे कई भाई बेहन हैं जिनोंने ये अभिन संबंद प्रभू के साथ पाया है मैंने ये बात कई बार याद दिलाई है आज से साथ साल पहले मैंने गुटने टेप कर प्रभू से प्रार्थना की कि प्रभू मैं पापी हूँ पापी मैं था आपसे दूर आपने मेरे लिए सूली पर अपने जीवन दिया मैं उसे ग्रहन करता हूँ मेरे पापों से मुझे च्छमा दीजे प्रभू ने मुझे च्छमा दी पापी मैं था आपसे दूर बचा लिया दया है आपकी इस सभा में ऐसे कई लोग हैं जो आपको ये गवाही दे सकते हैं मैं एक पापी था लेकिन बचा लिया प्रभू ने दया है प्रभू की इस सथसंग में यदि कोई भाई या बहन ऐसा है या ऐसी है जिसने इस नई जीवन को नहीं पाया है तो मैं आपसे बिंती करना चाहता हूँ इस नई जीवन की उपेक्षाना करें इसकी बारे में और विस्तार से जानने के लिए इस सभा के बाद मैं यहां सामने बैठा रहता हूँ आकर मुझसे संपर कीजे मैं आपको विस्तार से समझाओंगा यदि आपको मैं थोड़ा सा सीनियर हूँ इसलिए मेरे पास आने में परिशानी होती है तेहां और भी कई भाई लोग हैं जो मुझसे उमर में काफी छोटे हैं यह लोग आपको ये बात हैं अच्छी तरह से समझा देंगे क्योंकि वो लोग चाते हैं कि उन्होंने अपने जीवन में जो खुशी और शांती पाई है ये खुशी और शांती आपको भी मिल सके प्रभू आप सब की मदद करें आप सब को अनिगर दें फिर से मैं याद दिलातूं जब तक है जिन्दगी फुरसत न मिलेगी काम से दो बातन को भूल मत भहिया एक मौत को और दूजा सिर्जन हा हम सब को एक दिन ये दुनिया छोड़के जाना होगा जब तक यहाँ है तब तक सतसंग में आकर सिर्जन हार को स्मरंड करने के लिए जो आउसर मिलता है उसे न भूले जब तक है जिन्दगी फुरसत न मिलेगी काम से दो बातन को भूल मत जो चाहे कल्यान भहिया एक मौत को दूजा सिर्जन हा जैमसी के लिए